कोई करीबी हो, आसपास बच्चे हों और वो बच्चों के साथ खेल रहा हो, उसके स्पर्श को बच्चे बड़ों का प्यार करने का तरीका समझ रहे हों, लेकिन इससे परे उस करीबी के दिमाग में कुछ और ही उपज रहा होता है। समाज में ऐसे मानसिकता वाले लोगों की कमी नहीं है। आप नहीं पहचान पाएंगे कि मनुष्य की खाल में आपके बच्चों के पास खूंखार भेड़िया घूम रहा है और पलक झपकते ही कब आपके बच्चों की असमत को खा जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। ऐसे ही शर्मनाक घटना Jhansi में घटी है। कई बार तो समझ में नहीं आता कि कैसे इन खबरों को पढ़ें। खैर छोड़ो, भावनात्मक होना तो मनुष्यता का गुण है। अब खबर पर आते हैं। अमर उजाला के आकाश दुबे की रिपोर्ट के अनुसार Jhansi के रक्सा इलाके में रिश्तों को चाचा ने कलंकित कर डाला। उसने बुधवार को घर में अकेली नाबालिग भतीजी के साथ दुष्कर्म किया। परिजनों को जब इस घिनौनी घटना के बारे में मालूम चला, तब सभी पीड़िता को लेकर थाने पहुंच गए। पुलिस ने नाबालिग का मेडिकल कराने के बाद 24 घंटे के भीतर आरोपी को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है। रक्सा इलाका निवासी नाबालिग पीड़िता के पिता गांव में रहकर खेतीबाड़ी करते हैं। उनका 28 वर्षीय चचेरा भाई भी घर के बगल में परिवार के साथ रहता है, वह भी खेतीबाड़ी करता है। पुलिस ने बताया कि परिवार के विवाह समारोह में हिस्सा लेने के लिए पिता अपनी पुत्री, जिसकी उम्र महज 11 वर्ष है, और चचेरे भाई को लेकर दतिया गए थे। शादी में हिस्सा लेने के बाद तीनों बुधवार को सुबह वापस लौट आए। यहाँ रक्सा टोल प्लाजा पर पिता ने चचेरे भाई एवं पुत्री को उतार कर घर भेज दिया, जबकि खुद अपने खेत पर चला गया। उधर नाबालिग भतीजी को लेकर चाचा घर पहुंचा, यहाँ कोई नहीं था। इसी दौरान हैवानियत दिखाते हुए उसने मासूम भतीजी के साथ घिनौनी हरकत कर डाली। मासूम भतीजी खून से लथपथ होकर वहीं दर्द से कहराने लगी। उसकी हालत देखकर चाचा वहां से भाग निकला। कुछ देर बाद जब परिवार के लोग घर पहुंचे तब खून से लथपथ मासूम को देखकर उनके होश उड़ गए। पूछने पर मासूम ने चाचा की हैवानियत बयां कर दी। गुस्साए परिवार के लोग उसे लेकर तुरंत बुधवार देर रात रक्सा थाने पहुंच गए। पीड़िता को मेडिकल कराने के लिए अस्पताल भेजा गया। घटना की सूचना मिलने पर एसपी सिटी विवेक त्रिपाठी, सीओ सदर अनुज सिंह समेत अन्य अफसर मौके पर पहुंच गए। पिता की तहरीर पर पुलिस ने आरोपी के खिलाफ दुष्कर्म समेत पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया है। सीओ सदर के मुताबिक आरोपी को बृहस्पतिवार को देव एकेडमी के सामने से गिरफ्तार कर लिया गया। लिखा पढ़ी के बाद उसे जेल भेज दिया गया। गिरफ्तारी होने के बाद पीड़िता को लेकर देर रात परिजन रक्सा थाने पहुंच गए। यहां परिजनों ने पुलिस पर कार्रवाई में देरी किए जाने का आरोप लगाते हुए हंगामा कर दिया। थाने के बाहर परिजन आरोपी को फांसी देने की मांग को लेकर काफ़ी देर तक नारेबाजी भी करते रहे। आगे की अपडेट के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें आसपास की अपडेट के लिए। धन्यवाद।